Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और आज हम बात करने वाले हैं शानदार कंपनी टाटा स्टील लिमिटेड के बारे में। दोस्तों देखिए, आज है तेरह अक्टूबर और अगर इसके स्टॉक को देखें तो तेरह सौ उनहत्तर रुपये पर यह शानदार स्टॉक हमें ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। करीबन तीन परसेंट की शानदार तेज़ी आज के दिन इस स्टॉक में हमें देखने को मिल रही है। दोस्तों बात करें डिलीवरी और बाइंग सेलिंग क्वांटिटी की तो देखिए चौंतीस लाख के करीब क्वांटिटी यहाँ पर अभी तक उठाई जा चुकी है। वहीं सेलिंग क्वांटिटी की बात करें तो आठ लाख क्वांटिटी यहाँ पर सेल होती हुई दिख रही है। तो आप साफ तौर से देख सकते हैं दोस्तों, बायर्स काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं इस स्टॉक में। डिलीवरेबल क्वांटिटी की बात करें तो सैंतीस परसेंट की शानदार डिलीवरेबल क्वांटिटी यहाँ पर उठाई जा चुकी है, जो कि बहुत अच्छी बात हो जाती है। दोस्तों फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं इसके चार्ट के बारे में। दोस्तों आपके सामने हमने टाटा स्टील का डेली चार्ट लगाया हुआ है। यदि हम इसके हाई के बारे में बात करें तो एक शानदार हाई इस स्टॉक ने बनाया था, पंद्रह सौ पैंतीस रुपये का हाई। उसके बाद से एक गिरावट का सिलसिला इस स्टॉक में जारी रहा और यहाँ पर एक इसने सपोर्ट बनाया था दोस्तों, बारह सौ तैंतीस रुपये का सपोर्ट। उसके बाद से देखिए दोस्तों तो धीरे धीरे अप मूव यहाँ से स्टॉक में हमें आती हुई दिखाई दे रही है। बड़े बड़े इन्वेस्टर्स का मानना है कि सत्रह सौ पचास रुपये के टारगेट जो है वो जल्द ही ये स्टॉक अचीव कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने भी बाइंग की रिकमेंडेशन दी है टाटा स्टील में और सत्रह सौ पचास रुपये के टारगेट्स सुझाए हैं इन्होंने। दोस्तों बात करें यहाँ से रणनीति के बारे में तो हमें क्या रणनीति अपनानी चाहिए। दोस्तों हमारे हिसाब से यदि आप यहाँ पर फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो एक लेवल मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, तेरह सौ अस्सी रुपये के ऊपर आप बिल्कुल इस स्टॉक में फ्रेश बाइंग करके चल सकते हैं। जैसे ही तेरह सौ अस्सी रुपये का प्राइस ही क्रॉस करता है, ऊपर जाने की कोशिश करता है, बिल्कुल इसे अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर लें। एक स्टॉप लॉस आपको ज़रूर लगाना है। यदि आप इसको बाइंग करते हैं तो बारह सौ चौहत्तर रुपये का स्टॉप लॉस, इस स्टॉप लॉस को आपको लगाकर बिल्कुल काम करना है। दोस्तों अगर पहला टारगेट ये अचीव करता हुआ दिखेगा तो जल्द ही ये स्टॉक सोलह सौ पचास रुपये के टारगेट को तोड़ता हुआ दिखने वाला है, यदि यही रफ्तार स्टॉक में बनती है। तो दोस्तों यही रणनीति आपको अपनानी है इस समय टाटा स्टील स्टॉक में और बिल्कुल अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करके रखें इस शानदार स्टॉक को। तो यही रणनीति बताने के लिए मैंने वीडियो बनाई थी। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।